दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Open Campus के edu token के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। कल इसके बिनांस लॉन्चपैड के अंदर लिस्टिंग हुई है और एक बहुत अच्छा मूवमेंट इसके प्राइस में देखने को मिला। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव वाले एरिया पर इसकी लिस्टिंग हुई और वन पॉइंट फाइव वन वाला एरिया इसने अभी ट्राई किया और एक अच्छे खासे लेवल को इसने अभी मेंटेन भी किया हुआ है। तो आपने अगर इसमें बिनांस पी एन बी स्टेक करके आपको रिवॉर्ड मिला है या फिर रिसेंटली आपने इस कॉइन में एंट्री ली है तो कहाँ तक इसकी प्राइस जा सकती है, क्या आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बिनांस लॉन्च पैड के अंदर जिस भी कॉइन की, जिस भी टोकन की लिस्टिंग होती है, जिस प्रोजेक्ट की लिस्टिंग होती है, उसमें मिनिमम मिनिमम टेन एक्स से लेके ट्वेंटी एक्स तक का मूवमेंट देखने को मिलता है। ये खुद बिनांस जो है वो क्लेम करता है कि आप अगर बिनांस लॉन्च पैड के अंदर इन्वेस्ट करते हैं या फिर आप बी एन बी स्टेक करते हैं तो आपको मिनिमम टेन एक्स का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। और इस कॉइन का अगर अंदर बात करें तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव वाले एरिया से वन पॉइंट फाइव वन वाला एरिया इसने ट्राई किया। ओवरऑल थर्टी एक्स का मूवमेंट इसमें देखने को मिला, यानी कि thirty thousand, three thousand percent का रिटर्न इसने दिया है, थ्री थाउजेंड परसेंट का मूव लिया। और अभी भी अगर बात करें तो two thousand seven hundred percent up है ये कॉइन कल से अभी तक अगर बात करें तो। लिस्टिंग की अगर बात करें तो कल इसकी फाइव थर्टी I S T पर, यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पर इसकी लिस्टिंग हुई ट्वेंटी एट ऑफ अप्रैल को। इसकी लिस्टिंग जो है वो E D U B T C pair में हुई है, U S D T pair में हुई है, T U S D pair में हुई है और बी एन बी पेयर में हुई है। ये जो टोकन है edu token, ये Open Campus प्रोटोकॉल का नेटिव यूटिलिटी टोकन है। इसके थ्रू ये जो इस, अगर इस प्रोजेक्ट की डिटेल की अगर बात करें तो इसके थ्रू एजुकेटर जो है वो रिवेन्यू अर्न कर सकते हैं। आ, बहुत सारे इसके प्रोजेक्ट वगैरह हैं, मोबाइल ऐप्स हैं। पहले भी मोबाइल ऐप्स इसका था, एक टीनी टॉप ऐप करके था जिसके थ्रू आप अलग-अलग तरीके से जो बच्चे हैं उनको अलग-अलग क्रिएटिविटी से आप बच्चों को सिखाते हैं और उसके थ्रू आप अर्न कर सकते हैं, वीडियो के थ्रू या उसको एन एफ टी रिलीज़ कर सकते हैं। इस टाइप से आप इसको इसके थ्रू रेवेन्यू शेयर कर सकते हैं, रेवेन्यू अर्न कर सकते हैं। ये क्लेम करता है, इसने यहाँ पर जो डिटेल्स हमने देखी उसमें इन्होंने बताया कि वेब थ्री एजुकेशन प्रोटोकॉल है ये, that is looking to tokenize the world education content by enabling teachers, जो टीचर्स हैं और क्रिएटर हैं उनको अपना कंटेंट जो है वो मोनेटाइज करने को देता है और क्रिएटर्स इसके थ्रू रेवेन्यू अर्न कर सकते हैं। अभी अगर लिस्टिंग की बात करें तो 0.05 पर इसकी लिस्टिंग हुई थी। टोटल सप्लाई वन बिलियन की होने वाली है जब भी फाइनल जो मतलब मैक्सिमम सप्लाई जो है वो इतनी हो सकती है टोटल। सर्कुलेटिंग में अभी 145 मिलियन टोकन रिलीज़ किए हैं जिसका आप ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट कैप ऑलमोस्ट 200 मिलियन की देखने को मिली है। इसकी कमर्शियल पार्टनरशिप भी है पहले से आ, कुछ जो प्रोजेक्ट है जिसमें सैंडबॉक्स है, एक मेटावर्स का टॉप प्रोजेक्ट है, हुक्ड प्रोटोकॉल टोकन है जिसकी हाल ही में बिनांस लॉन्च पैड के अंदर ही हुक्ड टोकन है उसकी लिस्टिंग हुई थी। और थर्ड है हाई स्ट्रीट जो प्रोजेक्ट है उसके साथ भी इनकी पार्टनरशिप वगैरह है। तो ये इससे रिलेटेड नॉर्मल इन्फॉर्मेशन हो गई। अब यहाँ पर बात करें कि आपने इस कॉइन में आपने बी एन बी स्टेक किया था तो आपको एज ए रिवार्ड कुछ टोकन मिले होंगे, या फिर आपने इसमें जैसे ही लिस्टिंग हुई थी उसके बाद से जैसे ट्रेड स्टार्ट हुआ तब आपने कुछ टोकन बाय किए होंगे, जो भी किया है। तो अभी आपको प्रॉफिट हो रहा है या प्रॉफिट नहीं हो रहा है, आपके लिए टारगेट क्या रहेंगे उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो अभी ये 1.45 पर ट्रेड कर रहा, बहुत अच्छा मूवमेंट है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर अगर देखें, मूवमेंट के साथ साथ स्टेबिलिटी भी है। बहुत सारे टोकन्स जो बिनांस पर लिस्ट होते हैं उनमें मूवमेंट होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव से वाले एरिया से जैसे मूवमेंट हुआ और सेकंड जो कैंडल है उसमें बड़ा डंप देखने को मिलता है। प्राइस आपको ऑलमोस्ट वापस से मिनिमम मिनिमम फिफ्टी सेंट पर तो ट्रेड करती हुई देखी जाती है। उसके बाद फिर धीरे धीरे नेक्स्ट कैंडल में प्राइस नीचे डंप हुई, उसके नेक्स्ट कैंडल में प्राइस नीचे डंप हुई और प्राइस जो है आपको अभी जैसे कल से अभी तक ऑलमोस्ट इसको टेन टू फिफ्टीन आवर हो गए होंगे लिस्टिंग को, तो वहाँ से अभी तक इसकी प्राइस आपको वापस से ट्वेल्व टू फिफ्टीन सेंट या ट्वेंटी सेंट पर ट्रेड करते हुए दिख जाए दिख जाती है, या फिर बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी देखने को नहीं मिलती। लेकिन बिनांस लॉन्च लॉन्च पैड के अंदर जो प्रोजेक्ट लॉन्च होता है उसमें स्टेबिलिटी रहती है, उसमें वहाँ पर अच्छा खासा वॉल्यूम भी देखने को मिलता है। और इस कॉइन की अगर बात करें तो इसमें यहाँ पर अभी अच्छे लेवल को इसने मेंटेन किया हुआ है। तो आपको अगर ये टोकन मिले हैं एज अ रिवार्ड तो अभी आपको एक अच्छा प्रॉफिट भी देखने को मिल रहा होगा। तो अभी तो आपको सेल आउट कर देना है यहाँ पर, जब 1.4 से ऊपर ये ट्रेड कर रहा है यहीं पर सेल करके एग्जिट हो जाना है। कुछ पार्ट बचा लेना, जैसे थर्टी परसेंट पार्ट आपको बचा लेना, सेवेंटी परसेंट पार्ट को आपको सेल आउट कर देना। थर्टी परसेंट पार्ट बचाकर आप यहाँ से वन पॉइंट सिक्स या वन पॉइंट सिक्स फाइव तक का टारगेट रख सकते हैं, क्योंकि अच्छा मूवमेंट है, यहाँ से वापस स्टेबिलिटी है, तो इस वजह से नेक्स्ट जो एरिया है, जैसे यहाँ पर इसने पहले अगर देखें तो 1.49 को ट्राई किया था, फिर वापस से इसने 1.51 को ट्राई किया, तो अब चांसेस है कि यहाँ से थोड़ी स्टेबिलिटी के बाद ये कॉइन 1.6, 1.7 को ट्राई कर सकता है। तो उसके लिए हम थोड़ा बहुत पार्ट बचा लेते हैं। अगर नहीं ट्राई करता है, प्राइस में करेक्शन होता है, नीचे जाती है, तो 1.3 या 1.25 का राउंड में फिर अगर वहाँ तक प्राइस चली जाती है तो फिर आपको सेल कर देना जो पार्ट हम बचा रहे हैं। तो ये रिस्की पार्ट बचा रहे हैं, आप अगर चाहें तो ओवरऑल 100% पार्ट भी सेल कर सकते हैं। आप चाहें कि नहीं हम रिस्क ले सकते हैं थोड़ा बहुत, जिससे हमारा प्रॉफिट परसेंटेज बढ़ने के चांसेस हैं, तो आप होल्ड करें। दूसरा, जिन्होंने रिसेंटली एंट्री ली, जैसे ये ब्रेकआउट हुआ, जैसे लिस्टिंग हुई, ब्रेकआउट हुआ, वन यूएसडी पर प्राइस आ गई या उससे ऊपर वाले लेवल पर आ गई, तो आपकी जो बाइंग है वो बहुत ज़्यादा रिस्की बाइंग है। इस लेवल पर बाई करना बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, जिसमें फाइनेंशियल लॉस के चांसेस रहते हैं। तो आपको अभी प्रॉफिट अगर हो रहा है, आपकी अगर बाइंग 1.1, 1.05 पर यहाँ पर अगर आपकी है, या फिर 1.2 या 1.3 पर भी है, तो आपको अपना ओवरऑल 80% पार्ट अभी सेल कर देना है और थोड़ा बहुत पार्ट 1.5 वाले लेवल पर तक बचा लेना है, जिससे थोड़ा बहुत प्रॉफिट आपका बढ़ जाएगा। और शॉर्ट टर्म में अगर आप ट्रेड कर रहे हैं और रिसेंट की बाइंग है तो भी आपको सेल करना है, क्योंकि अभी बाइंग आपकी बहुत ज़्यादा रिस्क रहेगी, क्योंकि इसमें अभी करेक्शन नहीं हुआ है, लेकिन करेक्शन होगा। प्राइस धीरे धीरे सेवेंटी सेंट फिफ्टी सेंट पर स्टेबिलिटी मेंटेन करेगी और ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि वहाँ पर जाए, मूवमेंट टू यूएसडी तक भी हो सकता है, लेकिन उसके चांसेस कम बनते हैं ओवरऑल। बाकी जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर है वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें, ताकि आप क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ, ओवर ट्रेडिंग को मैनेज कर पाएँ। वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy share की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। जो भी इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से है, ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस टाइप के वीडियो आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें। Thank you.